इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करतें. किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी Meprit 10 mg Tablet शरीर द्वारा प्राकृतिक रूप से बनाए जाने वाले progesterone hormone जैसा ही है यह periods को नियंतरित करता है अनियमिद bleeding को रोकता है और amenorrhea, महवारी ना आना, period असामान्य तरीके से बंध होना के मामलों में bleeding को रोकने में मदद करता है Meprit 10 mg Tablet को डॉक्टर की सलाह के अनुसार लिया जाना चाहिए आपका डॉक्टर यह निर्नय लेगा कि आपको कितना और कितने समय तक लेने की आवश्यक्ता है आप इसे खाने के साथ या बिना खाना खाय ले सकते हैं लेकिन हर रोज इसे एक निश्चित समय पर लेना अधिक असरदार हो सकता है आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर देश मिले हो तब तक इस दवा को ले इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट में सिर दर्द, पेट में दर्द, कमजोरी और चक्कर आना शामिल है अगर आप इन में से किसी से भी परेशान हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं इससे अनियमित महवारी, ब्लीडिंग या महवारी के बीच में स्पॉर्टिंग भी हो सकती है अगर ये बार-बार हो रहा है, तो अपने डॉक्टर को बताएं इस दवा को लेने से पहले, अगर आपकी कभी कोई ब्लीडिंग जैसी समस्या हुई हो या ब्लाट लॉट्स, स्ट्रोग, हौट अटैक, लिवर से समबंधित कोई समस्या या ब्लीडिंग की समस्या हुई हो तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं क्योंकि इन में से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं गर भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह दवा नहीं लेनी चाहिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज्यादा जानकारी प्राप्ट कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो क्रिप्या इस वीडियो को लाइक करें अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विशय में तो आप कमेंट में बता सकते हैं अगर आपको ऐसे ही और दवायों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही नोटिफिकेशन बेल को आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद